वर्जबाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है केमसी हैं सिटी एंड केमसी कैंसर इंस्टिट्यूट उत्तिरी भारत का आधूनिक्तम सुविधाओं से यूगत चिकित सा संस्थान बागपत रोड मेरट स्मार्ट यूपी के मेरट शहर में आज सुभा एक हादसा हो गया बरसात में खिलते खिलते एक दस वर्षे बालक नाले में गिर गया अफरा तफरी मची तो नगर निगम वे पुलिस ने सर्च आउपरेशन शुरू किया सर्च आउपरेशन में एक बड़ी दिक्कत शहर के प्रमुख नालों में से एक इस नाले का कुड़ा करकट भी पूरी तरह से अटा होना रहा गंभीर बात यह है कि बर्षात शुरू हो चुकी है लेकिन शहर के नाले कुड़े करकट से लबरेज हैं हालात यहां तक गंभीर हैं कि प्राय सभी नालों की उपरी सते पर कुड़ा करकट इस हद तक जम गया है कि उस पर खड़ा भी हुआ जा सकता है करीब 6 घंटे के कुड़ा हटाओ अभियान के बाद भी बच्चे का कुछ अता-पता नहीं चल पाया है सर्च ओपरेशन जारी है मैं हूं रवी शर्मा और आप देख रहे हैं फस्टबाइट टीवी तरसल मेरट के लिसाडी गेट थाना इलाखे के जाकेर कलोनी में तसलीम अपने परिवार के साथ रहता है उसका दर्षवर्ष या बेटा मुहमद अर्ष इस हाथ से कर शिकार हुआ है नाले में वह कैसे गिरा अभी इसका खुलासा नहीं हुआ है लेकिन आसपास के लोगों कहना है कि बरसात में खेलते-खेलते संभावते किसी बच्चे ने ही उसे धका दिया समचार लिखे जाने तक कि शोर की तलाश में नाले का कुड़ा हटाया जा रहा है कम्बेर बात यह भी है कि बरसात में हर बार ही मेरट में जल बर आव की समस्या से लोगों को जूझना पड़ता है हर बार बरसात में पहले ही नालों के सफाई बड़े पैमाने पर कराई जाती रही है यह बात दिगर है कि नाला सफाई भी नगर निगम के अफसरों के लिए कमाई के रूप में किसी वर्दान से कम नहीं रहा है इसके समय समय पर जांच भी चलती रही है इस ख़बर में फिलाल इतना ही, आप देखते ही अफ़ासबा.tv, नमस्कार!